नमस्कार, स्वागत है आपका testbook.com है अभी कुछ दिन पहले ही F-CAT 1 2022 बैच का जो नोटिफिकेशन है वो रिलीज हुआ था फ्लाइंग ब्रांच और ग्राउंड डूटी टेक्निकल और टेक्निकल ब्रांच और NCC स्पेशल इंट्रीग लिए और इसके जो रिइस्टेशन है वो स्टार्ट हो चुके है 1 दिसंबर 2021 से और 30 दिसंबर 2021 जो है वो लास्ट डेट है एपलाई करने की और एक्जामनिशन जो है वो आपका फरवरी के महीने में कंड़क्ट हो सकता है टेंटिटिट डेट है और देखे रिइस्टेशन जब स्टार्ट हो चुके है तो आज हम बात करने वाले है रिइस्टेशन के बारे में ही यानि स्टेप बाइ स्टेप पूरा प्रोसेस क्या है एपलाई करने का वो हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे तो आईए शुरू करते हैं सबसे पहले यह देखे डारेक्ट लिंक है यहां पर आप जाकर अपना रिइस्टेशन जो है वो कर सकते है एपलाई कर सकते है इस पर आप जाईए तो यहां पर देखे आपको क्या करना है अगर आप ओल्लेडी रइस्टर है तो आप लॉग इन कर लिए लेकिन अगर आप रइस्टर नहीं है तो पहले आपको sign up करना होगा sign up कैसे करना है अपना नाम डालिए अपने फादर का नाम अपनी मदर का नाम डालिए अपना email address डालिए अपनी nationality select कीज़े अपना contact number डालिए एक secret question है आपर वो आपको select करना है उसका answer करना है जो capture में इस दिख रही है बॉक्स में वो आपको डालिए और sign up पर click करना है sign up पर click करने के बार आपके email पर एक passport आया होगा वो passport यहाँ पर डालिए email डालिए security image बॉक्स में डालिए login पर click कीज़े उसके बार अपना जो password है उसको reset कीज़े नया passport इक select कीज़े submit पर click कीज़े उसके बार अब जो आपने नया passport नाया उसके साथ login कीज़े और अब देख application form का 1222 select exam category आपने exam category select करनी है जैसे यहाँ पर start कर लिया है मैंने तो instruction पर click किजिए instruction पर click करेंगे instructions को read कर लीजिए स्कॉल करकी नीचे आईए terms and condition को read कर लीजिए आईए guidelines वगरा है जो है उस पर click कीजिए save and continue पर click कीजिए save and continue पर आपको click करना है उसके बाद आपका application form आगया यह details जो आपने fill की थी वो already आपको show हो रही है उसके बाद आपको आपका mobile number वगरा show mobile number डालना है आपर अपना nationality आपको डाल लिए अपना visible identification mark डालिए उसके बाद अगर आपने cbss या pabt status बताना है अपना pass है failed है not appear जो भी है आपका वो बता करना है जैसे मैंने देहरादू select किया है उसके बाद देखिए अगर आपका current वेलेट commercial pilot license है तो आप जो डीजी सी देता है तो यस कीजिए नहीं है तो no कीजिए are you serving airman of IAF yes या no मैं answer करना है अपना gender select कीजिए matter status select कीजिए अपनी date of birth select कीजिए और date of birth को confirm कीजिए मैं एक बार camera off कर देता हूँ date of birth confirm कीजिए उसके बाद save and continue पर click कीजिए फिर next पर click कीजिए अब आपको अपनी qualification की यहाँ पर details डाल लिए तो आपकी जो highest qualification है पहला है तो वो यहाँ पर select कर लीजिए जो भी आप क्या है इस qualification हो जैसे मैंने 10 प्लस 2 integrated post creation किया है select किया है select कर लीजिए उसके आपको details डालनी है सबसे पहले post creation की detail डाली है अपनी qualification select कीजिए qualification stream select कीजिए course duration college का नाम university का नाम passing date और कितने percentage है aggregate growth वो आपको बतानी है फिर graduation की detail से आपको तरीके से 10 प्लस 2 की detail से आप डालनी है आपको उसके बाद save and continue पर click करना है save and continue पर click करने के बाद next पर click कीजिए next पर click करने के बाद अब आपको क्या करना है course preference देनी है left hand side में course है उनको stick की select कीजिए और right hand side में जो course है आपकी preference आ जाएगी जैसे मैंने पहरी preference दिए logistic फिर administration फिर logistic administration, aeronautical, engineer, mechanical इस तरह से आपको preference देनी है फिर देखिया आपको अपनी eqt या पर type select करना है जैसे मैंने eqt mechanical select किया है उसके बाद देखिया आप other details डालनी है आपके पास Nct Irving C certificate है या नहीं yes या no में answer करना है इस से पहले आप SSB में appear हुए है yes या no में answer आपको करना ह है उसके बाद देखिया आपको इस advertisement के बारे में कैसे पता लगा ये इस opening के बारे कैसे बता लगा आपको तो वो आपको ताना है जैसे मुझे newspapers बता लगा फिर अगर आप gate क्लिया पेर हुए है तो yes कीजिए नहीं हुए तो no कीजिए अगर yes करते हैं तो year बताईए और अप आपको gate score card के साब से save and continue पर क्लिक करना है फिर next पर उसके बार आपको अपना address डालना है सबसे पहले अपना जो है वो corresponding address डालना है अपना house number डाले इस्ट्रीट डाले अपना state डाले के देखिये और देखिये मैंने फोटो सिगनेचर को रिसाइज किया इस पर ही फोटो क्रोपिंग डिसाइज करना है तो इस टूल का लिंक जो है वह आपको डिस्क्रिप्शन में बिल जाएगा जिससे आपने फोटो सिंगेचर को recite कर सकते हैं उसके बाद आपको अपना exam का यहाँ पर state or city select करना है 1,2,3,4 preference देनी है आपको तो अपना state select कीजिए आप अपना exam city जाती है और फिर city select कीजिए save and continue पर click कीजिए next पर click कीजिए उसके बाद देखिए आप in conditions को पढ़ दीजिए final submission से पहले और फिर देखिए declaration पर जाईए declaration में आपका पढ़ दीजिए अच्छे से save and continue पर click कीजिए अब आप देखिए फिर से उसी page पर आ गई है आपको सिर्फ payment करना है तो make payment पर click कीजिए यहाँ पर payment page पर आ गई instructions को read कर लीजिए payment complete कीजिए payment complete होती है आपका जो registration है वो भी complete हो जाएगा तो यह simple सा step by step पूरा process था F-CAT 1-2022 में apply करने का जिसके registration 1 December से start हो चुके है और 30 December 2021 last date apply करने की तो यह दिकि हमने apply करने का process तो पूरा जान लिया है लेकिन समय समय पर जो अलगला recruitment notification लीज होते हैं उनकी complete preparation के लिए सबसे अच्छा option है वो है यह test book pass क्योंकि इस एक pass के साथ आप तयारी कर सकते हैं 410 से ज़्यादा exams की और इसमें आपको मिलते हैं 27,000 से ज़्यादा mock test और अभी चल रही है 24 hours के लिए mega sale यानि सिर्फ रुपीज 399 में आपको मिल रहा है 14 महीने की validity वाला test book pass यानि बिना किसी extra charge के आपको मिल रही है 2 महीने की extra validity और मेरी तरफ से आपके लिए एक surprise है और वो यह है अगर आप मेरा coupon code यूज करते हैं YT5 तो आपको इस test book pass पर additional 5% का discount दिया जाएगा तो इसी के साथ इस वीडियो और जानकारी कौमिया पर समाप करते हैं आप लोग अपनी exam preparation और exam related सभी update लिए टेश्बुक के साथ बने रहे हैं press the bell icon for all the latest update regarding और exam